स्वागत है आप सबका मैं विवेक बंद्रा इंटरनाशनल मोडिवेशन स्पीकर लीडर्शिप कंसल्टेंट और बिजनस कोच आप में से बहुत लोग मुझसे काफी दिनों से पूछ रहे थे कि बिटकॉइन के विशेम में के स्टेडी दीजिए तो कुछ थोड़ा सा मैं आ सारे बिजनस कंसल्टेंट से मैं मिलता हूं लगबक सारे ही बड़े कॉर्परेट्स देश में मेरे ओलरी क्लाइंट से जो भी बड़ा आप बिजनस ग्रूप देखते हैं वह मेरा क्लाइंट है इतने सब लोगों से मिलने के बाद कुछ बेसिक चीज़े हमने समझी इन्वे कुछ ऐसा ही है दिश्टल करंसी ग्रूप के ग्लोबल CEO Barry Silbert इनका खुद का मानना है कि क्रिप्टो करंसी यह हाइस्ट रिस्क और हाइस्ट रिटर्न की इन्वेस्टमेंट है इससे जादा रिस्क किसी में नहीं है और इससे जादा रिटर्न भी किसी में नहीं है देखिए परसंट से जादा है अगर कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट है जो 30% से जादा ऊपर या नीचे जाती है एकी दिन के अंदर इसका मतलब बहुत ही अंसेफ इन्वेस्टमेंट है आप अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि Warren Buffett जो बहुत ही seasoned investor हैं वो 2014 में ही बोल चुके थे कि Bitcoin एक धोका थाबित हो सकता है आपके लिए एक मिराज है Warren Buffet कहते हैं The idea that it has some huge intrinsic value is just a joke in my view उनके हिसाब से People are not buying into the value of substance They are buying into the value of hype ये बस hype बढ़ रहा है इसलिए लोग उसको खरीद रहे हैं Actual genuine force ये किसी को नहीं पता कि Bitcoin बढ़ता कैसे है जब तक किसी चीज़ को आप influence नहीं कर सकते हैं उसमें investment खत्रा ये एक blind child है कमाउन क्या है blind child आपको कुछ दिखने ही रहा आगे क्या होने वाला है लेकिन एक पान वाला एक cigarette वाला एक नाई एक मोची हर आदमी Bitcoin खरीदने को ते क्योंकि सब खरीद रहें उसको पता कुछ नहीं है क्योंकि Bitcoin अगर आप अपनी माता पिता को आप समझा नहीं सकते कि Bitcoin है क्या आप अपने अगर पडोसी को नहीं समझा सकते Bitcoin है क्या दो लाइन में आपको क्योंकि क्या है Bitcoin एक ऐसे algorithms पर चल रहा है Investment की सबसे seasoned company Berkshire Hathaway इसके वाइस चेर्मेन चार्ली मियूंगर शुरू से एक बात बोल रहा है ये एक plague एक बिमारी की तरह है इससे बच के रहना ये बिमारी जितना ज़्यादा फैलेगी उतने लोगों को अपने चपेट में लेके खतम करेगी जादा दूर क्यों जाएं हिंदुस्तान में आ जाते हैं राकेश जुन जुन वाला जो सबसे seasoned investor हमारे देश के आप सब जानते हैं उनको वो बोल रहे है मुझको समझ नहीं आ रहा why people and investors are getting crazy about bitcoin उनके हिसाब से bitcoin का कोई आधार नहीं है तो लंबा टिके का कैसे जिसका कोई foundation ही नहीं है लंबा टिके का कैसे basically bitcoin एक exchange के medium की तरह शुरूआ था और आज investment बन गया है सब के लिए लेकिन यह investment एक virtual investment है यह actual investment नहीं है actual और virtual investment में बड़ा फरक है क्योंकि यह virtual investment है तो इसकी growth और इसके slump के पीछे कोई calculation और predictability लगभग नहीं है अब calculation और predictability ना उन्हें के कारण इसकी blindness और जादा बढ़ जाती है Benjamin Graham इनके बारे में आप जानते हैं दुनिया के सबसे रईस investor उनके mentor इनको वोड़ते है father of value investing इन्होंने शुरू में ही bitcoin के बारे में prediction बहुत साल पहले दे दी थी कि ऐसी currencies कहीं लोगों को धोके में लेके डूबेंगी चुकि इनकी long term value proposition एक्जिस्स नहीं करती है हाँ bitcoin में investment किया जा सकता है ध्यान दीजिए मैं ऐसा नहीं है आप सोचे कि मेरी case study में bitcoin के खिलाफ हूँ bitcoin के में खिलाफ नहीं हूँ मैं आप कोई calculation देना चाहता हूँ कि क्या आपके लिए bitcoin ठीक है या नहीं है bitcoin उनके लिए ठीक है जिनके पास personal disposable income बहुत बड़ी है क्या मतलब हुआ personal disposable income मतलब आपके पास वेर्थ का extra बचा हुआ बहुत सारा पैसा पड़ा हुआ है जो इसको फेंक के आप जा सकते हो अगर आपके पास ऐसा काफी सारा पैसा है तो आप bitcoin में डाल सकते हैं चुकि ये बहुत तेज उपर बहुत तेज नीचे जा सकता है जो actual investments होती उनमें predictability जादा है इसमें predictability कम होने के करण इसमें अगर आप जल्दी से बाहर आना चाहते हैं देखिए एक साल बाद अगर आपको बाहर आना है तो इसमें कठना ही हो जाएगी एक साल बाद क्या होगा किसी को कुछ नहीं पता लेकिन आज अगर आप इसको daily सुबेश शाम monitor करते हैं तो ठीक है वो भी तब जब आपके पास कुछ बड़ा extra amount जिसको पूरी तरह खोने पे भी आपको दुख नहीं होगा तब bitcoin आपके लिए ठीक है अमिताब बच्चन जी का भी पैसा bitcoin में बहुत तेज अचानक बड़ा बहुत तेज अचानक घटा यह जो बहुत तेज बढ़ना और बहुत तेज घटना जो है न इसको actually investment नहीं बोलते हैं इसको gambling बोलते हैं समझने के लिए थोड़ा comparison ले लेते हैं एक है virtual investment एक एक actual investment virtual में हम ले रहे हैं bitcoin को actual में ले रहे हैं चाहिए आपका debt fund आपका equity का fund आपके gold, आपके share, आपकी property आपके बाकी सारी FDP, PF, इसलेक्टरा जितनी भी तरह की investment हैं इनको हम actual मानते हैं इसको virtual मानते हैं actual और virtual में फरक यह है actual थोड़ा lazy है, थोड़ा slow है लेकिन predictable है, यह बहुत fast है unpredictable है और बड़ा volatile है दोनों में बड़ा अंतर है एक ही करके छोड़े छोड़े comparison देखते हैं एक दिन 19,000, अगले दिन 12,000 उसके अगले दिन फिर 15,000 तो यह जो शाप उपर नीचे जाना यहां से यह परणा चलता है bitcoin पर आप निर्भर होके plan नहीं कर सकते bitcoin एक dependable चीज़ नहीं है उस पर निर्भरता नहीं लेकिन बाकी सब पर आच्चोर investment पर आप dependability डाल सकते आप अपने बच्चों के लिए अपनी बेटी के लिए bitcoin खरीद के नहीं रख सकते आपको plan करके रखना पड़ेगा सोच के तयार रहना पड़ेगा कि यह पूरी तरह जीरो भी हो सकता है bitcoin क्या हाँ पूरी तरह जीरो भी हो सकता है ऐसा नहीं कि हो जाएगा हो सकता है novel concept है नया है limited track record है low credibility है पुराना concept है stable है detailed track record है higher credibility है bitcoin में आपको tax benefit ना investment के पहले मिलता है ना investment के बाद मिलता है लेकिन इधर जो actual investment है इनमें बहुत सारी investment है जिनमें tax benefit आपको पहले भी और बाद में भी दोनों level पे मिलता है और बाद का मतलब है जो आपको return मिलता है वो भी tax free होता है जिसे जितने भी equity based investments है, सब tax free returns हैं, यह थोड़ा एक फरक आपको, यहाँ पैसा बचा नहीं सकते सरकार, इधर से सरकार सब ले जाएगे आपसे आगे चलके, यहाँ सरकार आपको encourage कर रही है, इधर सरकार discourage करेगी जानते हैं क्यों? क्योंकि bitcoin का इस्तेमाल black market में हो रहा है, यहाँ money laundering में हो रहा है, hackers इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, terrorist कर रहे हैं, जितनी भी आपराधिक illegal activities, tax evasion की activity, यह सब bitcoin में की जा सकती हैं, लेकिन यह सरकार की regulation में है, सरकार की निगरानी में है, तो इधर जो भी, actually जो bitcoin का lendin है न, यह सरका के पेट पे लात मारने जैसा है, क्योंकि आप सरकार से उनकी tax की income, उनकी सरकार की कमाई, आप सोच रहे हैं कि सरकार को ठोक दें, पैसा हम अकेले कमा लें, यह है bitcoin, लेकिन इधर आप भी कमाते हैं, सरकार भी कमाते हैं, इसलिए इसको सरकार encourage करेगी, support करेगी, इसको तो य सरकार मदद करेगी, encourage करेगी, इधर नहीं, अच्छा जैसे की bitcoin purely digital है, तो पहले भी ऐसा हो चुका है कि hackers ने, आपके accounts में जाकर के, देखो hackers बड़े तेज होते हैं, वो जाके आपके account में उसको hack कर सकते हैं, लेकिन इधर bitcoin के case में कोई बीच में third party नहीं है, अब लेकिन hack त किसे आपके credit card का पैसा किसी और के account में चला गया, वो reverse हो सकता है, लेकिन cryptocurrency bitcoin में अगर किसी और के account में चला गया, वहार reverse नहीं हो सकता, जब तक वो खुद वापिस ना करना चाहें आपको, चुकि यहां बीच में कोई और agency involved नहीं है, credit card के case में, debit card के case में, bank account के case में, बीच के इसका पैसा इसके account में गलत चला गया, तो वो reverse आ सकता है, उसकी इच्छा के बिना, इधर reverse नहीं आएगा, उसकी इच्छा के बिना, वो नहीं चाहे, तो नहीं दे, आप उखाड़ा लो क्या कर सकते हो, यह bitcoin में, ऐसा नहीं मैं बोल रहा है, और सुरक्षत है, लेकिन hacking हुई थी bitcoin की, यह cryptocurrency exchanges और wallet से कहीं बार हुआ है, बड़ा cyber attack हुआ था, biggest bitcoin exchange marketplace, mount gox पे, इधर लफड़ा यह है, कि अगर आपका पैसा चला गया, तो सरकार आपके साथ में कहां से आएगी, कोई है नहीं बीच में कोई नहीं है, तो वो एक बड़ा issue हो सकता है, ऐसा नहीं मैं कह रहा हूँ है, पर consider करना चाहिए, मेरा काम है आपको खाली share करना, there is no central government body which is guaranteeing your bitcoin, so bitcoin का पैसा irreversible है, गया तो गया, आया तो आया, on the other side, it is backed up by government agencies and third party agencies, ताकि वो वापस आने में आपकी मदद तो कर सकते हैं, at least court में आप जा सकते हैं, कोई legal अडाई लड़ सकते हैं, अच can't ensure your bitcoins, लेकिन लगबख बाकी सारी investment का insurance किया जा सकता है, तो एक insurance का risk भी था छोटा सा, अब क्योंकि एक blind game है न, तो blind game में बहुत ज़्यादा लोग आ गए हैं, तो जिस्तिन इसका price बहुत ज़्यादा गिरा, आपको cash out करने में बहुत दिक्कत आ जाएगी, उस समय cash out कर करते वक्त कोई और मिलेगा नहीं, खरीदार इसका, लेकिन दूसरी तरह जो actual investment है, वो कितना भी गिरता है, उसकी cash out की संभावना फिर भी बनी रहती है, चाहे भले इस अस्ते में हो, लेकिन cash out हो जाएगा, कई लोगों को लग रहा होगा कि ये video bitcoin के खिलाफ है, ये video bitcoin के ख आना चाहता हूँ, जहां पर competition, calculation, prediction involved नहीं है, जो बिल्कुली blind game चल रहा है, उधर जाना हमेशा ठीक नहीं रहता, मेरे विचार में, investment in your cash can anytime crash, but investment in your business and brain can give you highest gain, अगर आप अपने business में invest करें, उसकी growth bitcoin के मुकाबले कहीं ज़्यादा गुना हो सकती है, ध्यान दीजेगा, ये बड़े परिवार है, ये सब bitcoin में पैसा डाल के बड़े नहीं हुए, ये अपने business में पैसा डाल करके बड़े हुए है, आपको दो जगह पैसा जादा invest करना चाहिए, एक आपके अपने business में और दूसरा आपके अपनी brain में, यानि कि ये जो brain है ना, जहां से सब कुछ आप सीखते हैं, जहां से सब कुछ आप बड़ा करते हैं, अगर इस brain में investment नहीं किया, जहां से आपको सब कुछ मिलने वाला है, तो बाकी सारी investment की actual intelligence आएगी भी नहीं है, दो जगह फोकस करिए, safe investment से focus करिए और अपने business brain को बड़ा करते जाएए, और हाँ मेरा हमेशा मानना है अपनी earning में invest करने के साथ साथ, अपनी learning के लिए भी थोड़ा amount save करके रखिए, उसमें invest करिए, क्योंकि अगर learning बड़ेगी